Hansel और ग्रेटल की कहानी। हंसल और ग्रेटल अपने माता पिता और सौतेली माँ के साथ रहते थे। वे लोग बहुत गरीब थे। एक दिन सौतेली माँ ने उसके पिता से कहा, हमारे लिए अपना खाना जुटाना ही बहुत मुश्किल है, इसलिए चलो इन बच्चों को जंगल में छोड़ आओ। हंसल और ग्रेटल ने सारी बातें सुन ली। हंसल ने फौरन छोटे कंकड़ जमा किए। अगले दिन वे जंगल में गए। हंसल रास्ते में कंकड़ गिराता गया। माँ बाप ने बच्चों को जंगल में अकेला छोड़ दिया। हंसल और ग्रेटल ने शाम तक इंतज़ार किया। उसके बाद कंकड़ का पीछा करते हुए वापस घर लौट आए। सौतेली माँ उन्हें देख बहुत नाराज़ हुई। अगली बार उसने घर का दरवाज़ा बंद कर दिया। इस दफ़ा ग्रेटल और हंसल कंकड़ जमा नहीं कर पाए। वे लोग फिर घने जंगल में पहुँचे। हंसल रास्ते में डबल रोटी का टुकड़ा गिराता गया, लेकिन पक्षी सारे डबल रोटी के टुकड़े खा गए। अब बच्चे वापस घर नहीं पहुँच सकते थे। घने जंगल में उन्हें एक घर मिला। वह केक और मिठाइयों का बना हुआ था। वह घर एक चुड़ैल का था। चुड़ैल ने हंसल को पिंजड़े में बंद कर दिया। उसने उसे बहुत सारा खाना दिया और ग्रेटल को नौकरानी बना दिया। जब हंसल खूब मोटा हो जाएगा तब मैं इसे आग में भून कर खाऊंगी, चुड़ैल ने कहा। लेकिन आग है कहाँ? ग्रेटल ने पूछा। चुड़ैल ने उसे अंगीठी का दरवाज़ा दिखाया। मुझे तो नहीं दिख रही, ग्रेटल बोली। चुड़ैल ने अंगीठी का दरवाज़ा पूरा खोल दिया। ग्रेटल ने चुड़ैल को अंगीठी में धक्का दे दिया और उसका दरवाज़ा बंद कर दिया। फिर उसने हंसल को पिंजड़े से बाहर निकाला। उन्होंने भर पेट के मिठाई और केक खाए। फिर उन्होंने घर में रखे संदूक में सारे पैसे और जवाहरात निकाले। काफ़ी देर भटकने के बाद आखिरकार हंसल और ग्रेटल ने अपने घर का रास्ता खोज ही लिया। उसके पिता को उन्हें देखकर बहुत खुशी हुई। तुम्हारी सौतेली माँ घर छोड़कर जा चुकी हैं, पिता ने बताया। उस दिन से हंसल और ग्रेटल अपने पिता के साथ सुख से रहने लगे।